प्रभुशी राम दाला की प्राट पतेशा समारों की पूरू सन्द्या पर हुई आर्टी पुलकाता की फूलों से सच रहा आयोध्या में प्रभुशी राम का भवे मंदिन मुख्यदवार पर हो रही आता शक्त सजावर बहरायश में प्राइक प्यागपुर ने कारसेव को उस्था किया सम्भाण महोबगा पान राम मंद्र प्रांट दिश्चा के अनुष्ठान में शामिल महोबगवान की चल्णों महर पित्भू गादे शावरी पान जांसी के गरोठत ऐसील अंदरगत एरेश्ट नगर को बड़ी सवगाद बेटवन अधी की किनारे 4.56 करोड से बने गाम बड़ी आथा नमस्कार स्वागत है आपका आश की खबर में मैं हूँ आपके साथ महिवा शर्मा रुकरते उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर प्राण प्रितिश्टा के लिए पूरिया योध्या दुलहन की तरह सजड़ी है लेकिन सबसे आकरशक सजावट मुख्य द्वार पर हो रही है जिस द्वार से देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को राम मंदिर परिसर के अंदर जाना है और दूसरा द्वार सजर कर त्यार हो रहा है वी वी आएपी अतितियों के लिए और तीसरा वो रास्ता जिस रास्ते से अनजजियों को मंदिर परिसर में प्रवेश करना है ये तीनों ही द्वार पर अध्भुत सजावट हो रही है जो सभी राम भक्तों का मन मोहलेगी उसके पहले मंदिर परिसर में भगवान प्रवु शीर राम की अचल मूर्थी अस्थापित कर दी गई है मैं इसमें मौजूद हूँ उस अस्थान पे जहां मानिय प्रधान मंतरी नर्यंद्र मोदी जी मंदिर परिसर में एंट्री करेंगे हमारे पीछे साब तस्वीरों में देख सकते हैं या वही गेट है जहां पे कलकत्ता से आये फूलों से गेट को सजाया गया है और प्रभू सीरी राम के बाल सुरूप प्रतिमा को लगाया गया है आप देख सकते हैं कि गेट को किस तरह से सजाया गया है यहीं नहीं आप पूरी आयोध्या त्रियता यूग की तरह राममय हो गई है और उससे सुन्दर नजारा 22 जनुरू को देखने को मिलेगा जितने भी गेट हैं सब अलग-अलग तरीके सजाये गए हैं अलग-अलग डि प्रदश्था कारक्रम से पहले बहराईश में भाष्पा कार्याले में विधायक पयाकपुर द्वारा कार सेवक सम्मान समारू का आयोजित किया गया इस दौरान पर विधायक द्वारा राम मंदिर आंदूलन में जेल गए विशेश्वर गंज पयाकपुर के 65 कार सेवकों का माल्यार पढ़ कर वा अंग अवस्त प्रदान कर सम्मान किया गया कारकम का संचालन खंड अभियान प्रमुख ने किया कि यहां आज हमने उन सभी कारश्यों को का सम्मान किया जो हमारे विश्वत्र प्रायपुल से तरके थे 1990 में माने प्रिफ्टारी के उपरांद जेलों में बंद थे उन सभी का मैंने आज माल्यार पढ़ करके और अंग बस्तर प्रदान करके उनका सम्मान किया उनका स्वारत किया है भगवान स्वी राम जी हम सभी के आराद्ध है और हम सब लोगों का ये प्रारभ्द है रहा है कि इस अद्वुत सड़ को इस प्रान प्रतिष्ठा के सड़ को हम सब लोग देख पा रहे हैं माने मोदी 22 जनवरी को आयोध्या में रामलला की प्राणप्रतश्चा को लेकर महोबा नगर भगवा मैं हो गया है खंबो में लगे भगवान राम के छंडे महोबा नगर की शोभा बढ़ा रहे हैं तो महीं दूसरी और दरजनो राम भक्त कीर्दन के माध्यम से शहर के महोलों में घुम घुम कर भगवान श्री राम का गुडगान कर रहे हैं इसके साथी महोबा का सूपरसिद देशावरी पान राम लला के पूजन के लिए दो संतों के माध्यम से आयोध्या भेजा गया है बदादे की 500 साल के लंबे अंदजार के बाद आयोध्या में भगवान राम की प्राणपतिश्चा से सनादन धर्म के अनुयाईयों में खुशी की लहर है देश के प्रधान मंतरी सहिट समूचे विश्व में रहने वाले तमाम सनादन धर्म को मानने वाले लोग इसे आदिहासिक पल का गवा बनने का आयोध्या पहुश रहे हैं सांती महोबा का देशावरी पान भी इस पल का साक्षी बनने जा रहा है पान सो वर्सों के संद्धा के बाद में प्रधुशी राम की जन्म भूमी प्रधुशी राम के लड़े की प्राणपदिश्था का समय है इस समय अपने महोबा से जो है यहां का जो सू प्रसिद देशावरी पान यह पान उसे पूजा में प्रियोब होने वाला है जो महोबा की किसान भाईयों पान किसान भाईयों के दार यहां से बेजा गया प्रभुक्सर पिसकों लेके गए ति हम सभी महोबा किसान भाईयों के लिए पूरे महोबा की हर्स का विशा है कि हमारा पान इतने संगर्स के समय में जो मंदिर तयार हो रहा वहां पर प्रियोग होने वाला है ऐसे समय में सभी महवा के लिए बहुत हर्स का भी से है जहासी के गरोठा विधायक जवाहलाल राजपूत की पहल पर एरशनगर को बड़ी सौगात मिली है एरशनगर में इस्थित मडियाघाट के निर्माण के लिए उतपदेश सरकार ने 4 करोड 65 लाग की धनराशी की प्रशाशकी और वित्ती अनुमती के साथ निर्माण कार शुरू करने के लिए 3 करोड 20 लाग रुपे की पहले किष्ट जारी कर दी है इसके लिए विभागी स्तर पर टेंडर प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है बता दे की गरोठा विदायक जवाहलार राजपूत लंबे समय से आरशनगर के बेतवा नदी पर इस्थित मडियाघाट के निर्माण कार सौंदरी करन के लिए शाशनस्तर से प्रस्ताव पास कराने में लगे थे यह हम लोग पावन बेतवा जी के तट पर खड़े हैं जहां पर मडिया घाट नाम से इस्थान को जाना जाता है और स्रीभग पहला जन कल्यान संस्थान ने यहां के छेत्री विधायक मानिस्त्री जवाहलार राजपूत जी से पत्राचार के माध्यम से आग्रह किया था कि इस जगा एक पक्के घाट का निर्माड हो जाए ताकि यहां जो संध्यकाली नबेला में महारती होती है मावेतवा जी की यहां सुरधालू सुबह प्राताकाल से नहाने दोने के लिए आते हैं पूजा पाट करते हैं तो उनको यह एक विवस्थित रू मानी विधायक जी ने इसको बड़ी ही गंभीरता से लेकर के प्रदेश के सश्वी मुखमंत्री मानी श्री योगी आदे तनाथे जी से एरच के इस मात्र को लेकर के चर्चा की विधान सभाव में भी मानी विधायक जी ने इस विसाय को रखा और परियाटन विभार इस दौरान जलादिकारी ने संबंदित अधिकारीों को निर्देशित किया कि दूर दूर से आने वाले शधालों को किसी पी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो इसके लिए सुरक्षब ववस्था के पुप का इंतजाम किये जाए तथा दूर दराज से आई हुए शधालों को भोजन की ववस्था सुनिश्चित की जाए सपा अनुसूचित मोर्चा के राष्ट्य अधक्ष राहुल भारती बदायू पहुचे साथी लखनव से शुरू हुई सपा की यात्रा भी बदायू पहुचे इस दौरान राहुल भारती ने मीडिया से बाचीत की और कहा की मैं डिप्टी सीम केश्व प्रसाद मोर के सवालों के जवाब देना जरूरी नहीं समझता उनके बयान बच्चों जैसे होते हैं ऐसा लगता है जैसे कोई बच्चा बाते कर रहा हो उन्होंने कहा की सपा की यह यात्रा लखनव से शुरू हुई है जो गाजयबाद तक जाएगी इस यात्रा का उदेश पीडिये को उनका हग दिलाना है सविधान बचाओ देश बचाओ समाजवादी पीडिये यात्रा को लेके लखनव से निकले हैं जिसे मानने राष्ट्य अध्यक्ष सिर्य अखलेश यादव जी ने हरी जंडी दिखा के रवाना किया और ये यात्रा 17 दिए चलेगी और गाजेबाद में जाके इसका समापन होगा इस यात्रा का उदेश्य है कि मानने अखलेश यादव जी जाते हैं कि जो सत्ता परिवर्तन हो उस सत्ता परिवर्तन में पीडिये के लोगों का पिछुडों का दलितों का अल्पसर्क्यों का और तमाम उन लोगों का जिन लोगों को आजाद भारत में उनका स्वाबिमान सम्मान उनका हक नहीं मिल पाया उनकी इस्तेदारी सुर्ची से प्राण पदर्श्चा कार्कम को लेकर पूरे देश में उत्सा है इसी क्रब में जनपत बहराईच के विकासखंड शेत्र विश्वेश्वर गंज में इमर्ती कुर्साहा शिव मंदिर में भी शंबुनात मंदिर से गाज़े बाजे के सांथ भव शुभायात्रा निकाली गए शुभायात्रा के अगवाई शिव शेवा समिती द्वारा की गए शिव मंदिर के परिसर्व से जैशी राम के जैकारों के बीच विशाल शुभायात्रा निकाली गए शुभायात्रा में शामिल भग्वान श्री राम अलोकिक जाकी से लोंग मंत्र मुख्ध हो गए मुख्य मार्गों से होकर निकली शुभायात्रा को देखने के लिए जन सहलाब उमण पड़ा शुभायात्रा में सनातन ध्वजों के साथ तिरंगा भी लह राता रहा शुभायात्रा शेत्र के विभिन मार्ग मधिन नगर पुरायरा बजार सुजान डी से होती हुई प्रत्विनात्र मंदर के वापस शुभ मंदर इमर्दी पहुची आज रहो हम लोग इस देश के सब्विप धानमंत्री मानी नेंदमोडी जी के आवाहान पर और प्रतेश के वापस शुभायात्र के वापस शुभायात्र के वापस शुभायात्र रहा है चत्रकूत में पराणपरदश्यों की पूर्व संदिया पर अगुवीर मंदर टरस्ट की ओर से प्रभुषी राम ही भव शुभायात्रा निकाली गई सद्गुरु सेवा संग ट्रस्ट के डिरेक्टर डॉक्टर बीके जैन की नेतरत में यह यात्रा निकाली गई शुभायात्रा को शुभारम जानकी कोंड चिकित साले से किया गया और राम घाट शिम मंदिर होते हुए भगवान कामतनात के दर्बार कहुची इसके बाद रगवीर मंदिर में शुभायात्रा का समापन किया गया शुभायात्रा में हाथी घोडा बैंट डीजे के साथ ट्रस्ट के करीब एक हजार से अधिक करमचारी स्थाफ और चिकित सक शामिल हुए खास बात ये रही कि बगगी में सवार होकर प्रभुशी राम की जहांकी निकाले गए जो दर्शकों के आकर्शन का केंद्र बनी रही जिसे देखने के लिए सडकों पर भारी भीड उमर बड़ी हरदोई में बाबु श्रीष चंद्र अगरवाल मेमोरियल प्रादेशिक हौकी टूर्नमेंट के समापन समारो का आयोजन हुआ जहां भाषपा नेता नरेश अगरवाल कारक्रव में शामिल हुए इस वरान भाषपा नेता ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा को लेकर कहा कि भगवान राम सबकी आस्था का प्रतीक है सभी लोगों को उत्सव मनाना चाहिए जो नहीं मना रहे हैं यूपी के हरदोई में बेखौफ दबंगो का कहर देखने को मिला जाए हैर सलोन के बाहर बैठे यूवक पर डेड़ दर्जन दबंगो ने अचानक हमला कर दिया वहीं दबंगो ने यूवक की डंडे और इट से बेरहमी से पिटाएगी और मौके से फरार हो गया मामले की सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने गंभीर हालत में यूवक को मेडिकल कॉलेज में भरती कराया मामले में पुलिस का कहना है कि हमलावरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और उनकी गिरफतारी के प्रयास किये जा रहे है वहीं इस मास विकास मौर्ट जो कि खाना पोटवाली शहर अंतरगत आता है यहां का है जहां दो कशों में मार्पीट हुई है उप संबन में अभयोग पजिक्रित सवसंगेत धाराओं में कलिया गया है वह इसमें अग्रिम विदी करवाई की जारी है जो घायल है उनका इलाज प्राणपतष्ठा समारों के दिन दिवाली मनाने की पूरी तयारी हो रही है इसी कड़ी में लखनव के कानपुर रोड के पास पटाकों की दुकाने भी लग गए है और जंता भी प्राणपतष्ठा के दिन दिवाली मनाने के लिए पटाके खरीदने पहुंच रही है दुका पढ़ाएं जहांपर पठाखों की दुखाने लगी है लोग पठाक को लेकर हम यहां बात करेंगे जो मौझूद है इसे दुखाने क्यों लगाए गई है कि यहां प्रद्थ करने वाले यह यह हम लोगों को लाइसंस दिया गया है और यह राम जी के उपलब्च में 22 तारिक के लिए दीपावली मनाने के लिए लाइसंस दिया गया जिसके उससे हम दुकंदार भाई सारे लोग दुकान लगा हुए है पुडाके की और मोदी जी को धन्यवाद देते हैं कि कम से कम हम लोगोंका एक बार पड़ाके के बीजनस में उन्होंने सोचा कि एक बार फिर से हम लोगों को बीजनस मिले और दीपावली मनाई जाए और लोग यह हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे क्या खुशी है उनक revolvesब ले कर करकें कर यही चाहता हूं कि हमारे भगवान स्री अवध्या में जो है पधार रहे हैं और इसके उसमें इतनी खुसी है कि बया नहीं किया जा सकता है बस इसके लिए बस यही एक नारा जैश्री आप भी कुछ कह रहे थे जैश्री राग बहुत बढ़या लगा बहुत दुकंदारी हो चले एक दम लगे कि हां राम का जैनल मतलब राम आ रहे हैं मतलब बहुत बढ़ बढ़ा से लगे सबकों कि हां यहां के लोग ते जो दुकाने लगाएं और यहां पर सामान खईद रहे हैं कल दिवाली के रूब में प्रांट परिश्टा के तारिकन को मनाने के लिए पूरा लखनौ राम मैं हो चला है कमरापसंद अर्विन कुमार के साथ समीर खान आज की ख़बर से अगले खाबार मत्रा से है जहां धाना महावन पुलिस वा स्वाट टीम के ने लूट की जूटी खटना जूटी सूचना देने वाले आरोपी को गिरफतार किया है आरोपी के पास से एक लाक रुपए एक मोबाइल वा एक बैग बरामद हुआ है पता दे कि आरोपी ने खुद के साथ हुई लूट के संबन में धाना महावन पर शिकायत दर्श कराई थी लेकिन जाच में CCTV कैमरे और अन्य साक्ष की मदद से लूट की घटना का परदा फा करता था उसके द्वारा एक सो बारा नंबर पे सुचना दी गई कि उसके साथ चार बदमाशों ने जो दो अलग लग मोटर साइकिल पे दो दो लोग हेलमेट लगा कर सवार होके आए थे जिन्होंने उसकी गाड़ी आगे लगा के रोकी और तमंचे के बल पे उससे एक ला थी इन्होंने एक सराहनिय कारे करते हो इस पूरे घटना का रहसुत घाटन किया और इसमें ये पता चला कि किसी तरह की लूट की घटना नहीं हुई थी और इस कमचारी नहीं इस कंपनी के माल को गवन करने के उद्देश से लूट की जूटी सूचना दी थी ऑपरेशन त तहत स्थापित जो दस अजाद से जादा कैमरे जन्पद में स्थापित किये गए हैं उसी में परिवर्तन समाज पार्टी की राष्ट्री और प्रदेश कारकार्णी की बैठक प्रयाग राज के मीरापटी मुंडेरा में संपन हुए जिसमें आगामी लोगसबा चुनाव को लेकर चर्चा की गए मुख्यातिती के रूप में परिवर्दन समाज पार्टी के राष्ट्री अध्ध्यक्ष नन्द किशोर साहु शामिल हुए साथी परिवर्दन समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दुर्गा परसाद गुप्ता ने कार करताओं को सम्बोधित किया में बड़ी संख्या में लोगों ने पार्टी की सदस सिताग रहण की सहारनपुर में पुलिस ने मंडी शेत्र में 16 जनवरी को घर के भीदर हुई लूट पार्ट की घटना का सफल खुलासा किया है जहां पुलिस ने मुटभेड के बाद चार बदमाशों को गिरफतार किया जोरान मुटभेड में एक बदमाश घायल हो गया जिसे लाज के लिए जिलास्पताल भेजा गया मामले का खुलासा करते हुए एससपी ने बताया कि वादी पक्ष के द्वारा 20 लाख रुपे की लूट की सूचना जूटी दी गए थी जबकि उनके घर से मातर 23,000 रुपे एक लकड़ी व्यापारी है फुरकार उनके यहां पर चार अग्युक्तों ने मिलकर सुबह साथ बज़े करीब लूट की गटना कारित की है इसमें की लूट में 20 लाख रुपिया नकद जेवरात और सोने और चांदी की जेवरात रहे इस पर पुलिस ने तत्काल मौके पर पहुंची सभी अधिकारी गड़ मौके पर पहुंचे और जो दी गई तैरीर है उस पर मुकदमा दर्थ कर पुलिस ने अपरादियों की दरफकर की कारिवाई शुरू की इस गटना का अनावरण करते हुए पुलिस ने तीन दिवस के बेतर ही चारों आरोपियों गिरफता किया है और जो आरोपियों गिरफतार हुए है उन्चे जो सोने और चानी के जेवरात है वो भी बरामत हुए है उतर प्रदेश की खबरों में फिलाल इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं आज की खबर